मातू साहब जो सब इंस्पेक्टर खादिर के कतल के जुर में पकड़ा गया था उसे पांच साल की सजा हो गई है पेचारा सब इंस्पेक्टर उसके बीवी बच्चे है या नहीं जी हां मैं हूं मिस्स राने आप कौन है आप क्या है मातू साहब ट्रक रवाना हो गया है कल रात बॉंबे पहुंच जाएगा रोको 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 सक्ट को सब्सक्राइब घुअ मातुर साब मैं रिकु बोड़ रहा हूं क्या डीके साब को बॉंबे जल्दी भेजिएगा राना ने हम लोगों का जीना हराम कर रखा है उसके आदमियों ने हमारा दो क्रोर का माल लपेट लिया और माइकल का बेह रहमी के साथ कतल कर दिया हां मातुर साब अब तो लगता है है कि यह चंग चलती रहेगी हमारी मरते दम तक है कि मातुर साब का हुक्म है कि सब हत्यार और यह गोला बारूद आज ही बॉंबे पहुंचा दो कि राना साब का ओर्डर है कि हत्यारों से भरी वो गाड़ी बंबई पहुंचने से पहले उड़ा दो कि अधिया कि जिन आदमियों ने हमारी हत्यारों से भरी गाड़ी को उड़ाया है उन्हें खत्म कर दो सारा का सारा माल आज पहुंच जाना चाहिए यह राना साब का ओर्डर है और सुनो अगर डीके के किसी भी आदमी ने कोई भी बीच में दखला अंदाजी की उसे गुली से उड़ा देना सुनो साथ इंस्पेक्टर कदम के होते हुए वहां हमाल नहीं उतारा जा सकता जो हमारी राश्ते में आए उसे खात्म कर दो है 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 एक जाइब है कि युद्ध है युद्ध आदमी है राना जिसकी सरपरस्ती में बंबई का हर गुनेगार पलता है राना जिसके मुझे निकला हुआ लवज इन गुनेगारों के लिए कानून होता है उसी तरह ये खतरनाक मुल्जिम सुल्तान राना की शेय पाकर कानून के साथ खेलता रहा लेकन आज ये कतल के इल्जाम में कट घरे में खड़ा है मैं अदालत से दर्खास करता हूँ कि इस मुल्जिम को सजाए मौत दी जाए जो कि राना के मुझे पर एक तमाचा हो ये राना साथ है तमाम सबूत गवाहों के बायानात और सरकारी वकिल की जिरा सुनने के बाद मुल्जिम सुल्तान के खिलाफ जो सबूत मिले हैं वो नाकाफी है जिसे ये साबित होता है कि जगन का कतल नहीं हुआ बलके उसकी मौत एक एक्सिडेंट थी इसलिए अदालत सुल्तान को निर्दोश मानते हुए उसे रिया करती है झालत सुल्तान को अजब делать को जहां हुएंड़ रिया ऑफ़ों मानते हैं इस ये स्वावजिक रिया हैं उसकते हैं तो राद आपके दया से राना साहब मेरी बिट्या सुहागन बन गई हम यही सुनना चाहते थे राना साहब यह दोनों आपका अशीरवात लेने आए हैं जाओ बेटी बस जीते रहो जीते रहो जब कभी हमाई जोद पड़े तो यहां की दर्वाजे हमेशा खुले मिलेंगे आपका घर घर नहीं है राना साहब गरीबों और कमजोरों की वह चोकट है यहां से कभी कोई खाली हाथ वापिस नहीं गया है अच्छा तो अच्छा अच्छा जानते हैं कि हमारी डीके से बर्स पुरानी दुश्मनी है यही और हम यह भी जानते हैं के डीके और उसका दूसा भाई रिक्कू दोनों एक दूसरे के साथ मिल कर काम करते हैं और उनका तीसा भाई सोनू अपने भाईयों के बल्बूते पर सेट गुर्द अंदास के 25 रुपया हाजम कर गया लेकिन सोनू को चेड़ने का मतलब होगा हमारी डीके के साथ और गयारी दुश्मनी अब दुश्मनी और दोस्ती अगर गाड़ी नहों तो इसमें कोई रंग नहीं आता चिंगू हमें सोनू जिन्दा चाहिए 24 गंड़े के अंदर इस काम के लिए मुन्ना और ताहिर को भेज़ दे हमें सोनू को उठवा कर लाना है जिन्दा मुर्दा नहीं तो फिर यह काम क करेगा सिर्फ एक आदमी और तुम लोग ने अभी उसे देखा भी नहीं और सोनू कभी खौब में नहीं सो सकता कि वह हमारा आदमी होगा कुछ ही दिनों से वह हमारे साथ काम कर रहा है नहायत चुस्त चालाग और पुरतीला अल चालाग झालाग काम कर दो आदमी और तुम आदमी साथ को चकाम कर रहाँ जा ले काम कर दो एक आदमी मेंट खितसे थादः बालाग कर दोड़ीं पना कर दो आदमी तो पुम आदमी छोगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कियोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगकोगोगोगोगोगोगो अरे नाम तो होता है बद नाम देखो यारो किसको कहां से उठाना है किसको कहां पहुचाना है ये अपना धन्दा पुराना है काम का लेता हूं इनाम देखो यारो काम का मैं लेता हूं इनाम देखो यारो अरे नाम से क्या लिया ना मेरा काम देखो यारो हुआ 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 है मेरे नगमों के दीवाने हैं गई यहाँ वहाँ मेरे निशाने हैं गई आभी मुझे पर्दे हटाने हैं गई लोगों को तमाशे दिखाने हैं गई जल्दी जल्दी फर दो ये चाम देखो यारो जल्दी जल्दी हर तो ये चाम देखो यारो हाथ से न जाए ये शाम देखो यारो दिल आपका पहलाना है अपना भी काम बनाना है ये अपना धन्दा पुराना है नाम से क्या देना मेरा काम देखो यारो नाम से क्या देना मेरा काम देखो यारो अरे नाम को गुता है बजनाम को यारो दुनिया में पैसा न चाए सबको यही है जो रस्ता खुलाए सबको पैसे की तमना सदाए सबको पर ये गले न लगाए सबको पैसे की तमना सदाए सबको पर ये गले न लगाए सबको पैसे का जमाना खुलाम देखो यारो अरे सब जगरे इसको सलाम देखो यारो है झाल झाल जाल आग बानी में लगा के रख दू जमी को बनकते मिला के रख दू पढ़र को भी हिला के रख दू सारी मेह दिल को नचा के रख दू अगर किसे न हिलने के रख दू के कोशिश के तो इसका भेजा हिला दूँगा नमू को बन नमू नमू कर दूँट कर दूँगा कर दूँगा करक दूड़ा राना? सुना एए, तुम बहुत बड़े डादा बन गए हो? हा राना, हा नहीं कहते, राना को जी कहते मुझा पिंज्रा में कोई कैंटी कर सकता पिंज्रा तो वो है, जहां से हमने तुम्हें मंग आया था यह तो शेर की गुपा है यहां अगर तुमने करवट भी ली तो समझो मौत को बुलावा दिया हमारी सुनो, आज रात अपने आवाज को अपने सीने में घौंट लो और कल सुबह का इंतजार करो जब तुम्हारे चीखें सुनकर शाय समंदर में थर्रा उठे जिसे हम्याल आते हैं उससे सिर्फ एक बार सवाल पुछते हैं और सुनो, हमारे कान ना नहीं सुन सकते अगर ना सुन ले तो हमारे कानों से अंगारे निकलने लगते हैं और ना कहने वाले का हशर ये होता है अब बोलो, रुपया वापस ला रहे हो या नहीं नहीं लादा साब, मैं आजी परसे लटा दूँगा, आजी परसे लटा दूँगा मैं खोल दो इसे ये कुछ रुपय तुम्हारा इनाम इनाम कैसा मैंना तो आपका दियावा हुक्म और अपना फर्ज अदा किया है लेकिन सोनुने अभी तक यही ना के रुपय नहीं भेज़े जी जाए एक बात और याद रखना मौत का खाफ आम आदमी की बहुत बड़ी कमजोरी है और यही खाफ सोनु को रुपया भेज़ने पर मजबूर कर देगा सोनुने रुपय भेज़वा दिये राना साथ प्रादा आगे भीया दर्वाजा खुला है इंतिजार करते करते यहीं सोगई खाना का क्या अंदर क्युनी सोगई जब तक तुम्हारे हाथों से पहला निवाला ना खालू खाना हलक सिने ची कैसे उत्रेगा अरे मेरी प्यारी बैना चल तुछली से खाना लगा मैं पटा पट हाथ में दो करताँ अच्छा तु रो रही? अच्छा सच बता तेरी आखों में यह खुशी की आशो है या गम के? जिस बहन का तुम्हारे जैस अभाई हो उसे गम कैसे छू सकता है भैया मा और बाबुजी का प्यार, बड़े भाई का दुलार जब तुम्हारी आँखों से बरसता है तो यह आँखे खुद खुद बैने लगती है देख रादा अगर इसी तरह से तुम मुझे कमजोर बना देगी तो मैं तुझे विदा कैसे करूंगा तुमने तो कसम खा रखी भाईया मेरी डोली उठने के बाद ही तुम किसी को भावी बना कर लाओगे मेरी बात मानो पहले एक अच्छी सी संदर्ची भावी लाओ रात दिन महनत करके रुपए जमा कर रहा हूं किसके लिए तेरे लिए ना और तू मुझे से कहती है कि पहले मैं शादी कर लो ठैर कल ये तो अरिला जी किया जाकर तेरी शादी की बात पक्की करता हूं अब अरुन के ऊपर कितना खर्चा हुआ है बाई जी वह सुन लो अरुन की मात दहेज में कुछ भी नहीं लाई कि अर पोई न थता ही है है हिसाप लगाए देख लो अब आरुन कोई मिस्वाइट के स्पताल में तो पैदा नहीं हुआ क्योब नर्सिंग होम में पेशन एर कंडिशन में पैदा हुआ है जब लगाा के देख लो और अब जब नर्सिंग होम में पेदा हुआ है तो कोई मिंसिपालिटिक स्कूल में तो जाएगा नहीं, कन्वेंट में पढ़ा है और मेडिकल में भरती कराते हुए जो डोनेशन, ओ हो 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 देखिए इतवारिलाल जी मैंने रात दिन कड़ी मेहनत करके दो लाख रुपय जमा कियें अब आप यह दो लाख रुपय तो दो मैने पहले की मार्केट थी भाईजी दो लाख रुपय अगर शूत पर दिये होते तो अब तक तीन लाख रुपय हो जाते हैं हिसाब लगा के देख लो अब यू करो कि एक लाख रुपया और जमा कर लो फिर देखो और उनकी बाराद दरवाजे पर धुम धड़के के साथ पहुंची समझो हां पर इतवारिलाल जी एक लाख रुपया मैं महिने पर मैं कैसे जमा करूंगा इतवारिलाल किया हर काम हिसाब से होता है औ यूत जाप वरिलाल जी आप मेरा यकीन कीजिए मैं एक पहनने में आपको पुरी रक्तम पहुंचा दूंगा अब लोस्ते कर दो एो जो ईप्राइप कर दो का थाल का ब타 मी द Clearly झाल झाल यह तो सुना था कि उपर वाला जब भी देता है चप पर भाड कर देता है लेकिन आज पहली बार देख रहा हूं कि उपर वाला पेड़ से भी टपका था खर तुम अब टपा की गई हो तो यह बताओ के तुम इस पेड़ पर क्या कर रही थी? जी मैं कराटे सिख रही थी सर कराटे और पेड़ पर सुबह जो कोई मिला नहीं है अगर आप कोई अखी नहीं आता तो अरे वाल लेकिन तुम यह कराटे सीखने कुछ आती हो? इसके पीछे एक लंबी कहानी है सर अगर आप जाना चाहते हैं तो चली मेरे साथ चलो दुनिया में मर्द लाक इमानदार होगा तो सड़क पे पड़े हुए 50 या 100 रुपे की नोट छोड़ देगा लेकिन एक अकेली जवान अनात लड़की को कोई नहीं छोड़ता यह छोड़ा सा घर मेरा तन और मन चुपाने की यह की जगा है इसे तुम ड्राइंग रूम समझ लो यह बेडरूम पर इस दुनिया में मेरा जो कुछ भी है बस यही है और जो बहुत कुछ था उस कमीने ने चीन लिया चीन लिया? किसने? जिसकी तलाश में मैं बंबई आया हूँ और जिसकी लाश देखनी के बाद ही मैं यहां से जाओंगी अधुरी नहीं अपनी पुरी कहनी बता मुझे मेरा नाम जोती है और मेरे पिताजी चबलपूर में जश्त है ओड़ा ओड़ा तमाम सुबूत गवाहों के बायानात मुझरिम दौलत कारबारी को कुनागार साबित करते हैं कि मुझरिम ने रामलाल से जाथ्ती दुश्मनी निकालने के लिए उसकी भीवी और उसके मासूम बच्चे का पेरहमी से कतल किया इसलिए अदालत मुझरिम को तफ़ा 302 ताजिरात हिंद के तहद उम्र कैद की सजा सुनाती है जज सहाब आपने बहुत गलत सजा दी है काले नाक को पिटारे के अंदर रखा जाता है सिलाखों के पीछे नहीं और जिस दिन सिलाखों के पीछे से मैं सरग गया उस दिन तुम्हारी होने वाली बेवा और यतीम बेटी को बहुत याद आउंगा तुम जेल की सलाखों के पीछे बैठकर ओपर वाले को याद करो सलाखें बहुत मजबूत होती हैं वहां से भागना इतना असान नहीं होता कहां से भागना कितना आसान है ये तुम्हें मेरे सरकने के बात पता चलेगा जिस दिन सरक्या उस दिन बहुत याद आऊंगा बहुत याद आऊंगा जच साहब बहुत याद आऊंगा जच साहब और इस बात कुछ ही मैंने बीट गए लड़का भी ढूंड लेंगे पहले तुम फैसला तो करो अब चैनल बैटी तुम ने अपनी बेटी पी छोड़ दिया कि अभी वह पसंद कि लड़के से सिवाधि कर ओगी हमारी पसंद से हमारा फैसला यह कि पसंद ना पसंद का सवाली नहीं होता अब यह अप अपनी बैटी को पंडने दीज्ए बस हाँ मेटे पढ़ो ज़रूर ले हालो रमेश्वर दयल सर दौलत जेल तोड़कर भाग गया है सर हम पुलिस फोर्स आपके घर भेज रहे हैं जब तक वो गिरफतार नहीं हो जाता आपके घर पर पुलिस का बंदुबस रहेगा सर आप भी कमाल करते हैं पापा एक दिन मॉर्निंग पर नहीं जाएंगे तो आपके साहथ बिगर जाएगी क्या जब तक वो मुझरिम गिरफतार नहीं हो आता आप हरकेस बाहर नहीं जाएगे करना कानून होते हैं वैसे ही आदमी की जिन्दगी में नियम कानुन होने चाहिए न मुझरिमों की दर से कोट का कानून बदलता है ना मैं अपनी जिंदगी के कानून बदलूंगा ठीक है सर मैं आपके साथ दो पुलिस कॉंस्टेबल भेज देता हूँ अच्छा भई अब तो खोश हो ना जल्दी आना हूँ साब के साथ जाओ कि जल्दी आना हूँ अजार्फ करा दो कि जल्दी आना हूँ कुछको फना हूँ कुछको हुआ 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 है हुआ हुआ zat हए 이eur दodνा का विय कोहाँ खुए ए ज खिए ऐह का गाम खिश सलक डिए बसके भाम बहियू कि ऑ-खिए्ट मम, मम'M ममझ, dwa- पापा के लाज देखकर मा की आखे पथरा गए ऐसी पथराई कि फिर माने पलक तक ना छपकाई मा पापा से बहुत प्यार करती थी भगवान के पास पापा को कौन प्यार देगा शैद यह सोचकर बाभी उनके साथ चली गई मैंने एक नहीं दो अर्थियों को गड़ से निकलते हुए देखा जो मेरी डोली उठवाने की तंभना लिये थे उनकी अर्थियों को मैं तब तक खड़ी देखती रही जब तक और जहां तक मेरी नसरे देख सकती थी आज भी मेरी आखियों अड़तियों को जाते हुए देख रही है और आज भी मेरी आखें उस खुनी दरिंदे को तलाश कर रही है सुना है, बंबई शहर में इनसान और हैवान दोनों को छुपने की जगा मिलती है यहां की भीड में सारे चहरे अंचान हो जाते है पर मैं इस भीड में भी उस चहरे को पेचान लोगी मुझे खबर मिली है कि ओ हत्यारा यहीं इसी शहर में छुपा है मेरे पास उसके पुरानी तस्वीर है देखो शायद तुमने कभी कहीं इसे देखा हो इसके चहरे को तो दिमक खा गई है धड़ देखकर मैं कैसे पचान सकता हूं धड़ सर्फ इसले रहे गया है क्यूंकि इसका सर मैं काटोंगी और इन हातों से उसे खतम करने के लिए मैं कराटे सीखना चाहते हूं जोती कराटे सीखना एक तपस से आए हातों को तपाकर इन्हें फॉलाद बनाना पड़ता है क्या तुम इस आग में कुछ चकोगी जिस आग में मैं तप रही हूं उसकी तपिश इस आग से बहुत ज्यादा है तो फिर मेरा भी ये वादा है आज से तुम्हारी ये जंग शुरू पालद क्यों से एक बालद क्या से एक बालद कर्दोर। कि प्रह झाल झाल कर दो कर दो दो करेंजी। घाइधियो थाइधियो एाइधियो इटि मेंश्यों इसतवी नहीं पैर मुझादे अब। छोड़ेंगे न हम तेरा साथ, ओ साथ ही मरते दम तक मरते दम नहीं अगले जनम तक छोड़ेंगे न हम तेरा साथ हो साथ ही मरते दम तक छोड़ेंगे न हम तेरा साथ हो साथ ही मरते दम तक जयाँ जयाँ ट्री ही नसी नहीं तेरा साथ है तुझसे मुहाबत करके लज़त पाही गए दिने में देता है भुशियों अब तेरा गम रखे पढ़ने न देंगे गम के गदम तक पढ़ने रखेंगे संग जनम जनम तक छोड़ेंगे नहम तेरा साथ उसाथी मरते दम सक छोड़ेंगे नहम तेरा साथ उसाथी मरते दम सक कॉई धूण्डे अपने खुजाग कोई धूंडे कोई अपने सनम को अपना खुदा भी अपना सनम भी मिल गया तुझ में हम को कर लिये वादे खाई कसम तक लाई कसम दिलने के संगम तक संगम होगा जनम जनम तक छोड़ेंगे न हम तेरा साथ उसाची मरते दम तक छोड़ेंगे न हम तेरा साथ उसाची मरते दम तक झसलिए खख़ा हैं ओुए गार अजञा हैं गुए रुए हैं रीज आजगा हैं ऑर एंजाओ करेदे जुए हैं der ज मुए हैं क्लेस जानिए गल एकिर बख़मेस की क्ले व सिर्फ़मेस की की बना क्षोडमे से प्र एक लाड़ा की जड़िए झालाँ की लुए हैं मौसम आते जाते रहेंगे सावन फागुल लाते रहेंगे प्यार भरे दिन प्यार में रूबे प्यार के नव में गाते रहेंगे प्यार भरे दिन प्यार में रूबे प्यार के नव में गाते रहेंगे इस मौसम से उस मौसम तक दोर नहांगे जनम जनम तक छोड़ेंगे नहम तेरा साथ उसाथी मरते दम तक छोड़ेंगे नहम तेरा साथ उसाथी मरते दम तक कि माफ करना बापू आखिर तुमको तुम्हारे प्राइवेट टेलफोन नंबर पर लपेट ही लिया क्या करें मजबूरी थी क्योंकि तुमसे बात करना बहुत जरूरी था सुनाएं कि वर्सुवा बीच पर 20 लाग का माल पुलिस पकड़ेगी और पुलिस को लपेटे में डाल कर दूसरी तरफ से तुम दो क्रोड का माल हजम कर जाओगे ना बापुना ऐसा मत करना क्यूंकि पिछले महिने तुमने हमारा एक क्रोड का माल लपेट लिया था अब हमारी बारी है हम कुत्तों से बात नहीं करते शेर की दहार तो पहचानते हो ना रणा ठीके बोटिया नोचने वाला गीदर गला खाने से शेर नहीं बन जाता राना डीके इन का जवाब पत्थर से देना जानता है बिना बताए मिलावट की जाती है माल नहीं उठवाया जाता इसलिए पहले इतला दे रहा हूं कि बीस लाग का माल पुलिस को मिलेगा और दो करोड का मैं ले जाऊंगा राना कमाल तो बड़ी शान से राना तक पहुंचेगा डीके ले जाने की बात तो भूल जाओ अगर तुमने गलती से उसे कहीं देख भी लिया तो हम तुम्हें ऐसी माउत मारेंगे तुम्हारी आने वाली नसलों की मींग भी उस माउत की खाफ सोड़ जाएगी कि बड़े भाई हमें यह तो मालूम है कि राना कमाल पुलिस कहां ले पेटेगी लेकिन हमें यह नहीं मालूम कि राना कमाल कि उत्रेगा कहां मनोरी आइलेंड पर कि इत्रेग थे पुलिए आइलेंड पुलिए कया हमें फर्ड़ यह तुम्हारी ले leग राष बार देट और्वल गडारेंड इए आहरां कि ऑल्भलर तुम्हारी कि वाल यह दो चुम्हारी भार्ण कि जए खलग कि अगल है हैं तो नहीं है अजय को ओचा जाए नहीं यह सकते एमर्जेंसिय के चल को यह से नहीं जा सकते चलो अब है सुना नहीं आगे मत बंड़ा वर्ना वर्ना तेरी कोपड़ी लपेड़ दूगा खबरदार को अपनी जगह से लातो एक एक कभून के रख दुआ मैं यह तो रिखो है खत्म कर दो सबको लाइंस कर दो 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 जोटू विल्कुल सब्सक्राइब तुम लपेट लो इस माल को तुमारे पच्चेस लाग जो उसकमीने राना ने तुमसे हथ्या लिये थे वाँ भाईया क्या बात है भाई ने भाई का पैसा अच्छा वसूल किया सोनू राना का माल कहां उतरता है मुझे आज तक पता नहीं चल सका पिर तुझे यह राज कैसे मालूम हुआ रगू से रगू भाईया यह राना का खास आदमी है और मेरा नया बिजनिस पार्टनर हुं ऐसे ही राना के राज बताते रहो ज्यादा फायदे में रहो गए अच्छा तो मैं चलू हूं हां आव रगू जिस माल पर राना का खो उस माल को हजम करने के लिए फॉलात का पेच चाहिए हम उस बेड़े के हलक में एक उंगली डालकर उसके हलक से अपना माल खेंच निका लेंगे अच्छा है अटिक जानता नहीं के राना की शत्रंज का गोड़ा अड़ाइगार नहीं चलता सीधे राजा को मारता है कि में मैं अगा है प्राइब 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 इसे तुम्हारे आदमी ले जाना भूल गए थे इसकी कीमत सिर्फ पच्चीस लाक रुपए है राणा मैं तरी पूजा करोगे राणी के जब मौत करीब होती है तो अमराज के साथ साथ लोग राना को भी याद कर लेते हैं और आखरी बार सुन लो अब तुम चाहे माल की पेटियां पाताल में या आस्मान में चुपा दो और साथ और आज कर चौबी सो घंटे वो अपने घर में दुपका रहता है उसकी कमजोरियां क्या-क्या है शराब और खुबसूरत लड़की पर ये शोग वो अपने बंगले की चार दिवारी के अंदर करता है और उसे बंगले से बाहर लाना नमुम्किन को मुम्किन बनाने ही तो दूसरा नाम पर नहां है पाहिंदा नमंकिन का लफ़ तुम्हारे जबान पर नहीं आना चाहिए कि देखो है कि खुबसुरत लड़की का इस्तमाल करो परणा सहाब एंसी एक खुब्सुरत लड़की को मैं जानता हूं लेकिन जिस लड़की को तुम तो फिर उस लड़की से कह दो कि अगर किसी कवर में भी वो खूनी पड़ा होगा तो हम उसे खोद निकालेंगे ये राना का लफ़ है विखी तुम अच्छी तरह से जानते हो कि हमें इंतजार करने की आदत नहीं है जानते हो ना और है लड़की कहा है आती होगि साहब पार बाड़िश भे तो बहुत देज है कहीं घैन आहां के अधा है कै उसिए नम फार॥ तुमने अचले variance कोई ब़ीट proudly कोई बात नहीं कोई बात नहीं में कोई बात देख्के आजो इस बाद्ट्रूम किदर है उधर है उधर है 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 कि अधिया कि शीशा है यह बढ़ा दे तेरा बातन क्या है है तुम कहा हो में यहाँ तुम यहाँ तुम में गाँ तुम यही हो में भी यही तो यह दूरिया क्यो है हाई जितने खाजाने पास है मेरे सब का तुझे बता दूगी बाद किसी को जो न बताई तुझे को आज बता दूगी कर दी जड़ा दिल में काबू जो चरने तुदे त्यार का जादू खुद चली हाँगी में पास अपने दुश्मन के धीरे धीरे खोलूंगी में सारे राज बदन के दिल में तरे गिरूंगी में बताई बताई धीरे धीरे में सारे राज बदन के ये काफिर नज़र ये खुस्म शबाव चड़ते चड़ते उतर गई शरा में दिल नजर के लिए में कोई राज हूँ उसनों एष्क के हाद का साज प्यासी नजर से प्यासी नजर को दावत देने आई हूँ घर में रहने की रुत नहीं तुझे घर से लेने आई हूँ थरती बे बागल बरसे हम खुम क्यूं चासी तर से चल कहीं चल के ले आज मज़े सावन के चल कहीं चल के ले आज मज़े सावन के दिमे तरे जिरुंदी में बढ़े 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 अब हम तुम्हारे करदार है लड़की और याद रहे राना कर्ज और फर्ज दोनों को एक ही नजर से निभाता है साब चलती गाड़ी से कुछ आदमी ये पैखट बंगले में फिक गए है खोलो इसे ये वीडियो कैसे अट है साब चलाओ तुम्हारा बाया हाथ तो कट चुका अब तुम अपने दाएं हाथ का अंजाम देख रहे हो वो भी कटने वाला है बाकी रह गए तुम्हारी गर्दन अपने हाथों में लेकर नचोड डालेंगे हराम साथे रिवालवर को जिम में वापस रख लो रिक्कू की जान की कीमत तुम्हारे लिए दो क्रोड़ रुपए से ज्यादा है याद रहे हमारा माल एक वैन में रखो आज ठीक बारा बजे नरीमान पॉइंट के कोने वाली सड़क पर उस वैन को लाकर खड़ा कर दो वहीं तुम्हें एक एंबुलेस मिलेगी उसमें रिक्कू होगा और सुनो अदला बदली सिर्फ गाड़ियों की होगी और समझ लो अगर हमारा माल हम तक नहीं पहुंचा तो रिक्कू की लाश तुम तक जरूर पहुंच जाएगा अधिकू साब कहा है एंबुलेंस में अधिकू साओिकू अधिकू अधिकू चलो! आगे वाली कलीमा मोडलो आगे वाली कलीमा मोडलो काम कर रहा है तो इससे हमें क्या हमें तो देई रहा ना तीन लाग रुपे दहिज में बैटे हमें आम खाने से मतलब रखना चाहिए बेड़ गिने से नहीं पिता जी मुझे इस समाज में रहना है लोग मुझे पर उंगली उठाएं ये मैं बरदाश्ट नहीं कर सकता तो अगर मेरा जिद्धी बेटा है तो में भी तेरा बाप हूँ ऐसा हिसाब किताब लगाऊंगा कि साब भी मर जाए और लाठी ना टूटें तरी सिद्धी रह जाए और मेरा काम भी बन जाए नवस्ते नवस्ते इतवारिला जी आई बैठिये है आज आपने यहाने की तक पर मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि वो दो लाग भी तुमने जमा किये या नहीं है तर असल मुझे चिंता एक ही बात की है वो दस दिनों के बाद में सक्सेना साब अमेरिका से आने वाले उनके आने से पहले ही मैं यह शुब काम को निप्टा देना चाहता हूं भई आके बाप हूं दो प्यार करने वाले दिलों को कतल करने वाला कसाइत नहीं हुना मैं अरे नहीं नहीं अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो आप अंदर आके देख लीजे ता आये नहीं है यह देखिए तो अरे लाल जी फुरे दो लाख रुपया है वो राधा आई ह अरे शुकी रहो बहू साथ दिन तक यह का हिस्साब किताब और देख लो आठ वे दिन तो हमारे गर में आके राज करना है सोने के जूले में जूलता बस और क्या है अरे आदा अड़ा अड़े-खड़े मूं के देख रही है जली से जोदी के साथ रासुई में जा और आपने जैसा जैसा काहा है वैसे वैसे होगा है अरे जोती चाहे तियार हुए कि नहीं आप बिल्कुल फिकर मत कीज़े पंडीची मैं बाराती हूं कि ऐसी खातिर करूंगा ऐसी खातिर करूंगा क्या आप देख ते रह जाएंगे जो बेटा आओ अरे नहीं साव नाश्ता वास्ता में नहीं करता क्यों आज उपवास है ना महालक्ष में कवरत है अच्छा बेटे यों करना कि दो दिन के बाद में आकर कि सगाई के रसम पूरी करते रहें तो बढ़ीजे जवर वगर खरीज़ेंगे ना आप तो मेरी चिंता खत्म हो गई वो कैसे वो ऐसी कि तुम्हारी हिंमत बढ़ाने वाली देख भाल करने वाली जिवा गई है हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ है यह वो खूबसूरत नागिन जो तुम्हें अपनी जुल्फों में लपेट कर राणा के कदमों तक ले गई थी हाँ बड़े भाई यही है वो जरीली नागन जिसे बिल से बाहर निकाल कर मैं लपेटूंगा हुआ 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 और आ करो अपने पूरा पूरा अपनी चाहिए हुआ है सचुरार जाकर हर साल अपने भाईया को राके बानने के लिए तु आय कि नाए ऐ कैसे बाते कर रहे भाईया क्यों नहीं आओंगी तो फिर आज की तरह पहले तू ही मेरा मुझ मिठा करवाना और आई हो जाएगी तो मैं तोड़ी ना तेरे मुझ मेने वाला डालूँगा जानती है आज रक्षा मंदन के मौके पर मैं तुझे क्या आते वाली दूगा क्या देने वाली बताओ तो आज मैं तेरे हाथ में अरून का हाथ दूगा एक भाई के लिए आज की दिन से बढ़कर और कौन सा दिन हो सकता है क्यों रक्षा बंदन के मौके पर अपनी बहन को उसका प्यार लाकर देते मैं भी तुआरी लाल जी के जाता हूं और तेरी शादी का मुरत निकलवाता हूं ऐसा सादा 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 रुपया का गया यही तो आखा था मुझे नहीं मारून भीया लेकिन गया का सदो प्रबार होगा मैं राद सदो पर्बार हो गया मैं रादा ये पूजी निन वालुं मेरी जाने के बाद यहां पर पोई आ था यहां पर कोई आए था कोई नहीं आय था लेकिन अब क्या होगा रादा अ अ हम जून अ Points के सब क्या हो गया isn't जिसन्दगी के सारी जमापुंजी कर लोट की टेरी ख़ुशियाद सचिने में गिं-गिंके चोड़ रहा था को एक जटके में उठा ले गिया के लेकिन तो घबरा मत तो घबरा मत तेरा इभाई अपने आपको प्रेंच दालेगा लेकिन तेरी खुश्या लुटने नहीं देगा नहीं बैया नहीं ऐसा कोई कदम न उठाना जिसे तुम्हारी बेहन खुद को सारी जिन्दगी माफ न कर सके टूटती है शादी तो टूटने दो पर कसम है तुम्हें मेरी अगर खुद को निलाम करने की बाद भी सोची समझ में निया रहा राना साब कि मैं क्या करूं अगर मेरी बहन की शादी टूट गई रहाना साब तो मुझे उसकी डोली की जगा उसकी अर्थी को कंदा हम तुम्हारे कंदे इतने कमजोर नहीं होने देंगे जये जो बहन की डोली न उठा सके इन आसों को बहन की विदाई के लिए संभाल रखो शादी के लिए तीन लाख रुपए जब चाहो ले जाना राना साब इतना बड़ा अहसान नहीं नहीं अहसान किस बात का राना की दौलत पर राना के हर आदमी का बराबर का हक होता है और फिर तुम तो राना के जिगर के टुकड़े हो मैं तो जिंदी की भर के लिए आप इससे बंदा हो राना साब हाँ हाँ इन दिनों तुहारा एक ही काम होगा उसका नाम है पीसी माथुर क्या बात है राना साब ये नाम लेते ही आपकी आखों में चुबंसी आ गई हाँ जाए पीसी माथुर का चहरा हमारे सीने में यूं पैवस्त है जैसे कील ठोकदी हो चाती में किसी ने आज से पंद्रा बरस पहले जब हम सब इंस्पेक्टर बनकर कलकत्य आए लगारी कुछ करते हो तुम किसके लिए काम करते हो अब्स नहीं मौन यह जाना से तुझे यह नहीं मालूम के चरफ सर्हें हुआइड देश की प्ली कुद्टीमा की तरह खा रहे हैं कितने घर बर्बाद हो जाते कितने अंदे हो जाते हैं कितने पाज और लूले लंगडे हो जाते हैं बोल तो किसके यह काम कर रहा है बोल सब राज उगल मुझे सर मैं जानता हूँ कि यह पीचे मात रुका आदमी है लेकिन यह राज नहीं उगल रहा जब तक यह राज नहीं उगलेगा मैं सर बेचान रहूंगा राने पुलीस की वर्दी और खून की गर्मी आदमी को बड़ा खुद्दार बाना देती है लेकिन हम उस सपाही की तरह हैं जिसके हाथ में सिर्फ म्यान है तलवार नहीं और खाली म्यान से यह जंग न तुम लड़ सकते हो और नहीं मैं मैं समयने की कोशिश कर रहा हूँ कुछ और बताएए तुम्हारी पहुच कहां तक है मुझ तर और मेरी पहुच कहां तक है आई जी साहब तक लेकिन पीसी माथूर की पहुच बहुत लंबी है सेवा आदर्श देश भक्ति की भावना को किसी परानी बंध किताब की तरह अपनी लाबरेरी में संभाल के रखना और अपने बच्चों को पढ़ाना सिर्फ पढ़ाना सिखाना नहीं वरना उनके बच्चे दाने-दाने क को मोहताज हो जाएंगे दाने-दाने की मोहताजी हमारे बच्चों गवारा होगी सर लेकिन ये कभी गवारा नहीं होगा कि वह एक बेहसूल खौफजदा बजदिल पुलीस अफसर के आउलाद कहला है सर सेवा आदर्श और देश भक्ति की भावना अगर किताबों में ही ब और मरने का खाफ यह हमें इस फर्ज से कभी नहीं रोक सकते कि हम पीसी मातु जैसे लोगों के इफतार करें और सजा दिलवाएं इस फर्ज की अदाएगी में अगर हम शहीद भी हो जाएं तो हो जाएं सर हेलो कौन DCP साहब जी मातुर साहब किसी से फोन पर बात कर रहे हैं जी साहब DCP साहब का फोन है ओके साहब रमेश्वर का फोनी का फोन है सर उनसे को 15 मिंट के बाद फोन करें आप 15 मिनट के बाद फोन करो यह सब रिसीवर सुठा के नीचे रख दो है हलो हलो मातुर साहब मैं DCP लाल बोल रहा हूं कहिए लाल साहब क्या तकलीफ हुई आपको बड़ा गंभीर मामला है मातुर साहब हमारा एक सब इंस्पेक्टर आपको गरवतार करने की जिद में क्या खेह रहे हैं आप कौन है जो पीसी मातुर को गर्फतार करने की बात भी सोचे सब इंस्पेक्टर आने अभी अभी खड़कपूर से ट्रांसवर हो क्या आया है आपके खिलाब और निकल्वा में हुआ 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 है ठीक है देख लेंगे कादिर को पकड़ा है ना जी हाँ और उसे राज उगलवाने के लिए उसे तरह तरह की तकलीफे दी जा रहे हैं सगल अगर कोई नौकर मालिक को बचाते हुए मर जाये तो वह वफादार और शहीद कहलाता है ना जी हाँ ठीक कह रहे हैं आप और शहीद स्वर्ग में जाता तो कादिर को आज रात पुलीस कस्टडी से सुर्ग पहुंचा दो जी और उसकी मौत का इल्जाम सब इंस्पेक्टर राने पर आना चाहिए सुबूत ऐसा छोड़ो के राने को फांसी हो जाए क्योंकि अदालत तो सिर्फ सुबूत पर फैसला करती है इसी पीसी मातुर ने अपने रसूख अपने पैसे और पहुंच की ताकत से अपने खिलाफ उस खुन के सबसबूत मिटवा दिये और वो इल्जाम हम पर लगवा दिया लेकिन इस इल्जाम में कुछ खामिया रह गई जिस वज़े से हमें सजाए मौत तो नहीं मिली पास साल की कैद्बा मुशक् तुम्हारे दो बच्चों के हिस्सों में आई बिना तडपे बिना चीखे चिलाए वो लोग कि मर गए कि यह रिवॉल्वर अपने पास रखो दिवी बच्चों की लाशों से लिपटकर रोने का मौका तो तुम्हें नहीं मिला कम से कम इस रिवॉल्वर को खलेजे से लगा कर उनकी याद में आसुभा है लेना और याद रुखो इसी माथुर जिससे दुश्मनी करता है उसकी जड़ों को खोटकर हमेशा के लिए खत्म कर देता है इसी माथुर पजले की सुलकती हुई आग लेकर हम जेल से निकले इस भयानकाद में हमारी वर्दी और कानून की इफाज़त करने वाला सब इंस्पेक्टर राने जलकर राक हो गया पीसी माथुर और उस जैसे तवाम खानून से खेलने वाले लोगों खत्म करने की हमने कसम खाली पीसी माथुर भेज बदल बदल कर नाम और शहर बदलता रहा वो आगे आगे हम पीछे पीछे उसकी तलाश में सालहा साल गुजर गए हमारे माबाप पिशड़ गए घरबार उजड़ गया उसको ढूंते ढूंते हम इतनी दूर निकल गए कि कल का सब इंस्पेक्टर रान आज का राना साब बन गया पीसी माथुर पीसी माथुर दीके के सरकताच हमारी जिन्दगी का नासूर आज पता चला है कि वो जिन्दा है और आज शाम उसकी माथ उसे कलकपते से खेंश कर बंबई ला रही है होराइजन होटेल गम्रा नमबर नौसो तीन में थेहरेगा पीसी माथुर हमें जिन्दा चाहिए गुद इवनिंग से विवनिंग आपीसी माथुर प्लकपता थैंक विविए क्या हुआ दादी लाइट चली गई थैरो अंधेरा दूर करने के लिए मैं रोशनी लाता हूं मेरी आखों के सामने तो हर वक्त अंधेरा ही देता है बैटी मैं जरा रिसेप्शन में देखता हूं यह लाइट क्यों गई है जी हलो रिसेप्शन यह लाइट क्यों गई है अभी आजाएगी सर ओके कॉन है भाइप्सक्षा बीस स्यार्व सेलंद शेप्टां सेटे के लिएगैं वेड़ी कॉन है क्यों बताई न खरी न खरीकोन जीएक तो हमश्या लुक्राब है। यह आ हो रहा है ॉय ने मॉर्स है र वुलाय। बाइक हो बेखी हाँ अफ पेखी बेखी notice ällen तो पिके उर मुडभ़ just तबरोगो samma JI चूरब अपलदी jobs झारदके फड़ी झार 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 खड़ त तबर तौरदके प्रिके प्रिका ठीजन नाम के दोगे से एक बेकुसूर आद्मी मारा गया जिस मातुर की हमें जरूरत है उसका फ्लाइट तीन घंडे लेट आ रहा है यह इतला हमें टेलीफोन से अभी अभी मिली ओ गॉड़ यह कैसा लड़त हो गया औरा थे खांवां से अआध्या नाम की वज़े से राणा के आदमियों है एक बेकुन है प्राग्या उसकी जगए मातुर मातुर्त माथु को को जाएकुर हो जाता तो हमारा सारा बिजने चोपट हो जाता तुम लोग शायद यह नहीं जानते कि मातु साहब हमारे कौन है वो हमारे सब कुछ है याद रखो अगर बंबई में मातुर साहब का बाल भी बांका हुआ तो मैं तुम सब को खत्म कर दूँगा तुम क्या करें डिके साहब राना के चारो तरफ उसके अद्मे ने कीला बना रहा तो उसके लेकी देवारों को गराना शुरू कर दो एक-एक को खत्म कर दो और राना को अकेला कर दो और हमारा सबसे पहला शिकार होना चाहिए जोती कर देचा जो व्ला कर दोती हैं जो दोते हैं आमेरे साची कर दोती हााााााा! कि यहाज़ रखाएंग कि अवाज बखाएंग कि अजा बाँ यहाज़ बखाएंग कि और भाँ वाज़ ठåहज़ इस तरफ शार बढ़ो क्या बात है जूती तो इतनी घबराई हूं है कुछ गुंड़े मेरे पीशे पड़े गुंड़े चल अंदर जाकर चुपजा जल्दी कहां चुपा उच्छपपन चुरी को मुझे ने मालूम क्यों उसकी जिंदेगी बचाने के लिए खुद मरना चाती हो कभर्दार कमी ने जो तुने उसे हाथ लगाया हुआ है हाथ है है अर्य जो आर्य तो आधा बीटिया क्या वाद लग रही है अर्य अर्य हर्या अर्यो रामू अर्यों चलो पर इस लॉनियों से बात में निपठ लिए लिए भाव अर्यों तुने एकोला कर दाख कर दो खो कर दो कर दो कर दो जो गिर दो कर दो उपयर कर दो पालिया? आर बाख का? हूआ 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 ऐा हूआ। झाल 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 जैड, हर लड़की की तक्तिर में सुहागन बन्ना नहीं रिखा होता और फिर भर्वान की मर्जी के आगे इंसान क्या कर सकता है हाँ चलो, चलो जैड हाँ हाँ मा, चिस्ने हमाना सहारा चीनलिया मैं तो भगवान से दुआ मांगतू, भगवान उसे भी बे सहरा बना दे नहीं बेटे नहीं, ऐसा नहीं बोलते है नहीं जाने क्या मजबूरी होगी उस करीब आदमी की जिसकी वज़े से उसने अपने हाथ एक बेगुनाह के खून में रंगे हो मैं दुआ करती हूँ, कि भगवान उसे ऐसी बुद्धी दे कि वो किसी का सहरा मने, किसी को भी सहरा न करे आशों को पी जाओ, जये तुम एक बहादूर बेटे हो आशों बाइस दिल तो हलका हो जाएगा लेकिन गम कब हो जलका नहीं होता बोश तो उस वक्त हलका हो गया आना साहब जिस वक्त मैं उस कातिल को खतम कर दूँगा जिसने मेरी पहन को चीन कर मेरी दुनीया खतम कर दी राना साब राधा के कादिल का पदा चल गया है यह कद पीटर ने किया है पीटर पीटर को मारना इतना असान है यह सावंध खैर छोड़े सब बात है यह बताओ रानी आयकी नहीं आई वो तो कब की आगे याद कब की आगे तो ग्लासों की आवाज क्यों नहीं आती उसको बोलो हो जाए शुरू वहीं साइमार सुठो आहे पीरौकी जमनीकी काचो मसंबेकी पीरौकी जमनीकी काचो मसंबेकी आगे शाइ शाइ खते लूर नुरक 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 जैं। जैंनं echt साइँ शाइ शाइँ शाइँ पीरुगी आगे शजि CentUp हुआ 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 है झाल पूरिं पूरिं मस्सिं देली भगत के दाम नहीं चर जाए जो बंगे नशा तो भुसर नहीं का दाम नहीं एअ कर देल खन का दॉटली हमए जो बंगे दुनिया भुला ले की तुकला लेगी गुला लेगी दुनिया भुला तुट्या एड़े की तुकला लादे की इसमाने डाक शंप़ दच्वाच्त नूटा नूटा जूटा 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 अरे लेनाग लेनाग लोगों ने इतनी पी मेरी जितने सारूने लोग पीजाले छोरी बातां तो साची कह रही है कितने ही लुट गए कितने ही मिट गए पढ़ गए मकान बेता ले तस मैनो दारू की बोतले कमीनिये मैं तैनो फीना के तो मैनो फीनिये तिपी के मरता है दिवाने करता है दिवाने करता है तिवाने करता है यू जू भी इसे मसा नुदमक नुदा क्योंता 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 दिवाने करता है तो नुदमक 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 क्योंते दीके धिलीर दगी जाते मेड को जाट Ayda दारू जु अंदर हो, बंधा सिक अंदर हो कुल दारू जु अंदर हो, बंधा सिक अंदर हो जुनीया की भॉमा की आँख नुद אउन्दाय क्योंता चींदा पुल कथ नो कर नंन आजने वाँ नजने, पिटार! आज तरी जिन्दीक आखरेदीन पिटार! एखहहहह! ये तो वक्ती बतायगा, पच्चे! याँओए! याँओए! हाँओए! जाए है मेरा नामा जी मगर आप मुझे नहीं जानती माथुर अंकल और मेरे पिता जी आपस में बहुत अच्छे दोस्ते पिता जी के गुजर जाने के बाद माथुर अंकल ने कभी भी मुझे पिता के कमी महसूस नहीं हो ने दी सच कह रहे हो पेटी उनके गुजर जाने के पाद हम लोगों का इस दुनिया में कोई ने रहा कंपरी से घर मिला था कुछ दिनों में यह भी छोड़ना पड़े एक बेटे के होते हुए उसकी मा और बहन कभी बेश सहारा यह घर नहीं हो सकती मेरा घर आपी का घर है माची और वैसे भी मेरा इस दुनिया में कोई नहीं आपके आने से मुझे मा की ममता और बेहन का प्यार मिल जाएगा तुम अगर बेटे देखिए ना कहकर आप नेरा दिल मत उखाईए आप दोनों को मेरे साथ चलना ही होगा अच्छा तो रिको हम चलते हैं राना अपने आद्मियों के साथ हमें एरपोर्ट पर ढूंड रहा होगा और हम इस चार्टिड हेली कॉप्टर से थोड़ी यह देर में कलकत्ता पहुंच जाएंगे अल्दी बेस्ट वल्कम मिस्टर माथूर चलो अपने आद्मियों को बड़े ही प्यार से आखरी बार गुटबाई करो करो कर दो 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 प्रावा साम, मैने प्रावादा पुरा किया अब तुम जासक्ति, हुजाई जासक्ति मुझे माफ कर दो पाउपर हमारी बीवी के जिसका तुने कदल किया पाउपर हमारे दो मासूम बच्चों के जिनको तुने मार डाला क्या बखते हो साप अब ते आप तेरी मौत का दिन आहीं गया कि अब आधि आधि रहे हैं और इस वक्त तुम्हारे इरद गिरती रहे हैं और इस वक्त तुम्हारे सर पर खड़े हैं शोड़ दो इन्हीं कि राना की घर अगर दुश्मन भी आए तो इससे महमान का सलूक किया जाता है धीके अंदर चले आओ कि राना एक बार मैं अपने छोटे भाई सोनु की मौत के अदम को पी गया रीकू को अठवाया है फिर भी मैंने परदाश किया लेकिन आज पीसी माथूर को मार कर तुमने मेरे हाथ काटने की कोशिश की है अब मैं तुम्हारी गर्दन काट कर रहूंगा राना की मौत इतनी चोटी नहीं जो तुम्हारी मुठी में हो और सुन लो कान खोल कर हर पूजा की शुरुवात गनपती की पूजा से होती है और इस बरस हम तुम्हारे महले में ही आकर गनपती की पूजा करेंगे और तुमने अगर हकीकत में अपनी मां का दूद पिया है तो राना के कदमों कर दो कर दिखना कन बती बाप प्रावा राया कर दोड़िया कर दो कर दो कर दो दो तो कर दो गण्पति पाबाबा मोरिया, मोरियारे मोरिया मोरियारे मोरिया खगती है, किस میں कितनी शक्ती है कौन ये बाजी मारेगा, कौन खेर में हारेगा मौका मिला, मौका मिला, बड़ी मुश्किल से ये मौका मिला मौका मिला मौका मिला बड़ी मुष्चिल से ये मौका मिला ये मौका नहीं छोड़ेंगे आज पटा के फोड़ेंगे जानके हमने मौका दिया अपना मादा पुरा किया मौका मिला मौका मिला तेरी खट जरोगा मौका मिला मौका मिला, मौका मिला, बड़ी मुश्किल से ये मौका मिला तुझ में खोटी सूर्य की जोटी शुक्ता मों के लिए ठम तेरी ही पूजा होती पहले पूजा कर लेकर हम पूजा काम करेंगे लेकर तेरा नाम प्रबु हम काम तमाम करेंगे पूजा में कोई पैर नहीं, हर चेना तो पैर नहीं कौन ये बाजी मारेगा, कौन खेल में हारेगा, हारेगा मौका मिला, मौका मिला, तेरे वक्त ज़नों का मौका मिला मौका मिला, मौका मिला, बड़ी मुश्किल से ये मौका मिला हुआ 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 है कोई उसे क्या मारे जान बूझ कर जो अज्यानी मात के मुह में जाए कैसे उसे बचाए भगवन कब तक उसे बचाए किसमें कितनी फगती है कौन ये बाजी मारे का कौन खेल में हारेगा मुपा मिला मुपा मिला जैगरेश देवा सेवा करे सपावे मेवा एक दंख बन Legnaw inconsist Portal ers di जैगरेश देवा यहक दंख बन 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 विनाएक जैगरेश देवा शब rich a canHAHA propose लुरे जिल्प इस पर होई जैगरेश धर नहर permettre मलिद मुर्य विसका जलिक दब करता है इसा को उनल याक दोई शब वो प्राणों से प्यारा, गर्प्राम सीकार हमारा, गर्प्राम सीकार हमारा डॉक्टर साब, बस इसे गनपती का चमतकारी समझिए, किराना साब बच गए जये गनपती बापा लगता है अब इसके हाथ बंदूक उठाने के कादिना हाँ, बड़े भाई, अब इस कुत्ते की नजरों में वो निशाना नहीं रहा मैं इसे ऐसा लेपेटूंगा कि ये जिन्दगी बर याद रखेगा अब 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 मैं सिर्फ राना की में से छोड़ सकेगा मिस रड़नी, मैं आपके पितागे खून की तैकिकात के लिए आया हूं मैं जानता हूं कि आप देख नहीं सकती लेकिन आप मुझे को ऐसा सुबूत बता सकती हैं जिसके आधार पर वो खोनी पकड़ा जा सके अगर एक बार उस खोनी की कलाई मेरे हाथों में आ जाए तो मैं उससे पहचान सकती हूं उसनी मुझे अपने मजबूत हाथों से पकड़कर बात्रूम में धकील दिया था मैं देख तो नहीं सकती पर चूकर एहसास तो कर सकती हूं क्या त्यारा कौन है थेंक्यू मिस रटनी तुम को ऐसे पेशावर कातिल को जानते हो जिसके हाथों की पकड़ बहुत मजबूत हो नए राना साहब मैं अपने बाप का प्राइस चित करना चाहता हूं इसलिए मैं पीसी माथुर के विद्वा और उसकी एकलौती बेटी को अपनी माँ और पहन बनाकर अपने घर ले आया हूं वो वो दोनों वो दोनों मेरे इस काम को गलत समझती हैं इसलिए वो नहीं चाहते कि मैं इस गुनाह के रास्ते पर और आके पड़ू अब राना सहाब क्या मैं ये काम छोड़ नहीं सकता ये सच्छा जय जो एक बार पाप के रास्ते पर चल पड़ा वो उसी रास्ते पर किसा चला जाता है और अपने घर वापस नहीं लोट पाता लेकिन तुमने अभी गुनाह के रास्ते पर इतना सफर नहीं किया कि लोटना सको होसला रखो और इस रास्ते से लोट जाओ हाशली से हर काम मुम्किन है हाशली से इंसान अपनी तगदीर जैसी चाय वैसी बना सकता है और राना की जिन्दिगी में कुछ ऐसे हिसाब होते हैं जिने राना अपनी आदाश की किदाब में लिखकर उसे हमेशा के लिए बंद कर देते हैं यह हमारा वचन रहा के गुना के समंदर की कोई भी मचली तुम्हारे जीवन की पुईत्र नदी में कभी नहीं आएगी जाओ जाए इन अधेरों से निकल कर बाहर एक नया उजाला तुम्हारी रहा देख रहा होगा भूल जाना के कभी इस राना का साया तुम पर पड़ा और तुम गुना के रास्ते पे चल पड़े आज आज अगर मेरे पिताची जिन्दा होते तो मैं अपनी नई जिन्देखी की शिरुवात उनके चरण छुके करता आज आपके चरण छुलो बेजे अगर तुमने हमें पिता की पद्वीदी है तो याद रहे हमारी मृत्यू जहां कहीं भी हो अबारी सिता को अगनी तुमीं दिखाना जये जहां रहो आबाद रहो अपने मकसद को हमेशा अपनी नजर के सामने रखना करे कोई मुश्किल आए तो अपने इस राना को आवाज देना इस राना को आवाज देना तुम तुम हमेशा हमारे दिल में रहोगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआी, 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 हुआए... कर देख बैना यह है तेरे भाई का छोटा सा गर चोटी से घर को क्या देखना भाईया मैंने तो भाईया का बड़ा सा दिल देख लिया जिसने रात दिन एक करके मेरी आखों की रोशनी दिलवाकर मुझे नहीं सिंदगी थी बस अब जब तक मैं जिन्दा रहूँगी सिर्फ तुम्हें और तुम्हारे प्यार को देखती रहूँगी अब तो बस जल्द से जल्द मुझे अपनी बहना की शादी की तैयारी करनी है तुझे इन हातों से डोली में बिठा कर बीदा करूँगा तब जाकर मेरा सपना पूरा होगा क्यों मा यां बेटी लेकिन पहले मेरे मननत तो पूरी कर लो मननत हाँ मैंने दुर्गामा से मननत मांगी थी अगर रजनी की आखों की रोशनी वापस आ जाए तो मैं नंगे पाउ मंदिर जाकर दुर्गामा की मूर्ती को दूद से नहलाओंगे मा मैं मंदिर जाने की तैयारी करती हूँ तुम दोनों भाई-बहन बातें करो भाई मैं पहली बार तुमारे हाथों से गरमा गरम चाय पीना चाहता हूं मैं अगर हिले या आवाज निकाली मैं तुमारी खोपड़ी लपेट दूंगा तुमारी भलाई इसी में है कि चुप चाप हमारे साथ यहां से चलो अगर तुमने अपनी हलक से आवाज निकाली तो मैं तुम्हारे भाईया की आवाज हमेशा कली खामोश कर दूंगा मैं इसे लपेटता हूं क्या बल्बुल है हराम जाने कर दो इसे आएचि चुर्डो मेर मैं बया कुर्डो आएचि चुर्डो मुझे आपना फिरे खाय एाय! आपना एाय! तो मुझे मारना चाहता है ना लेकिन तेरी एक ख्वाइस कभी पूरी नहीं होगी समझा आज तेरी जिन्दगी का आखर दिन है जिस तरह राना ने सोनु की लाश को पेटी मतल कर पहिया था आज उसी तरह तेरी लाश भी राना को उसी पेटी में पहिचूंगा समझा जिसली वाश लुष्चूंगा समझाने लाशा समझाने वह भीवाश दिन्दमा चूरो भीवाश को पायाँपने छिर को चॉब फिर को पायाँफने वाशा बाषिए जिसली आखिपती नहीं हुआ एजए नहीं ह्एव! चलो मा रजनी सब कुछ तबह हो गया बिटे मैंने मंदिर से आती ही देखा कि रजनी भी होश पड़ी अभी अभी होश में आती ही मेरा शक याकिन में बदल गया रजनी जहर मांग रही है बिटे उसे पंदा चाहिए मरने किल गया लेकिन हुआ क्या मा इक ही सजी तो औरत की दोलत तो दिया बिटे वो भी वो कमीने लूट कर चले गए मेरी बिटे तो पहले से बे सहारा थी अब तो तवा भी होगी ऐसा नहीं हो सकता मैं उस हरामजादे को जिन्दा नहीं छोड़ूँगा मा क्या बात है जो आएए इंस्पेक्टर सहाब आएए और अपनी आखों को जरा अच्छी तरह से खोल कर देखिए यह दुनिया उसी के कदमों में जुकती है जो इस दुनिया को अपने चूते के नीचे रौन देता है सीधी और तच्छी रह पर चलने वले का अंचाम देखिए क्या बात है मुझे साफ साफ को हो साफ बात यह है कि उस कमीने ने इसकी इज़त लूट ले क्या मैं उसे ऐसी सजा दिल्वा हूंगा कि वो भी जिंदगी पर याद रखेगा उसे सजा दिल्वा के मेरी बेटी की इज़त आपर वापस आ जाएगी नहीं इंस्पेक्टर साहब नहीं जो बात घर की है उसे घर में रहने दीजे नहीं चाहिए मुझे ताना पुलिस का चेरी कल तक यह अंधी थी और आज जब इसने अपने आखों से इस दुनिया को देखा तो इस बेरहम दुनिया ने इस बेचारी को सबकुछ लुट लिया जब तक तुम्हारा कानून इसे इंसाफ दिलाएगा तब तक तब तक यह बेरहम दुनिया इस बेचारी को ताने मार मार कर मरने पर मजबूर करतेगी कहिं किसी किताब में तुम्हारे खानून में यह लिखा है कि जिस लड़की की इजस्द लुठ जाए तो कौन धम्हेगा उसका हाथ कौन ढाले कैसे गले मंगल्सूत्र हाँ जवाब दिजे इसज़ पोटर साब जवाब दिजे कौन करेगा इसके साथ शादी कौन करेगा इसके साथ शादी मैं करूँगे इसके साथ शादी मैं भरूँगे इसकी मांग में सिंदूर इंट्पेक्टर साथ आजाए इसलाव ओदा it हुअँए विपन उठाकर खामोश है ना सब्सक्राफ नहीं जीके और पर एंट्कू की कर्दूतू से जान चुके हैं कि तुम इसी शहर में हो और यह नहीं जान पाई राणा कि बहुत उचलने वाले शेरों को मैं कैसे उडा देता हूं बादार के किसी साक्षाप दरजी को बुला कर अपने कफन का माप दे दो ढीके और अपने पाल तू कुट तो से कह दो के साथ सात्रिक्को के अर्थी भी तैयार रखें 24 घंटे के अंदर-अंदर हम तुम दोनों की अर्थी देख करी अपने मूँ में पानी डालेंगे अखंड सावपा क्यों ती रहों बैठी मा तुरका तुम दोनों के जोड़ी सलामत रखें कि मुबारको सर अब कलाई तेरे हातों में है आउस तो तु जानी गई होगी कि मैं कौन हूं मैं तो उसली जान गए थी भाई' जिस दिन मैने तुम्हारी कलाई पर राखी बांदी था कि लकाब केनने से शैतान जुकता है भाई! इंसान में और तुम तुम तु उ इंसान के रूप में देवता हो देवता भगवान तुझे बहुत खुश्या दे जिंदेगी पर पाप करता आया इसलिए यह भी नहीं मालूं कि बेहन को विदा करते हो क्या कहना चाहिए आप कर देए अगर किसीने मेरे दुआ कि हो तो वह भी तुझे लगी आप हुआ। एक अनमान गया कि अजया कि आखर अमाना गया आखर नहीं वर उन शिक आखर व एक आ हमका आखर आखर वखना था एक दलागी जाखर लोग एक आखर खता दे अखर भाज़ कि अगरेवा का पालेधार चला गया है हुआ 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 हु कर karışा द बापगर झा ट्रो खरोड़ कर आप कर अ प अ घर को कर था.. कर दो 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 अब कर दो यह तुम्हारे श्राद्ध से पहले श्रद्धा के पूल है रणा मुझे अफसोस है राना 24 गंटे के अंदर मुझे मारने की प्यास लिये ही तुम इस दुनिया से चले गए अफसोस करने की जुरूद नहीं दीके राना ना प्यासे पैदा हुए थे और ना ही प्यासे मरेंगे दीके है कि यह हमारा पुतला है जिसके आगे तुम अपना throttle रो रहेए थे और यह वो चाल थी जो तुम्हें और तुम्हारे चूजों को दो मारब नीकाल लाई तुम्हारा पुतला तो लेकिन याद रखना तुम्हारा मुर्दा भी यहीं चलेगा भी के राना को खत्म करने के लिए अभी तक इस दुनिया में कोई इनसान पैदा नहीं हुआ असम खा चुके हैं तुम्हें 24 गंटे में खत्म करने की सोक करके रहेंगे और उसका मकाम भी यही शम्शान भूमे मकरर किया है और ये भी फैसला किया है कि इस दुनिया के तुम पहले और आखरी बनसीब कमीने होगे जिसकी ना तो अर्थि उठेगी और ना किसी कंद्रे का सहारा सीधी चिता जलेगी चिता तो बाद में जलेगी रहना पहले ये देखना है कि ये सफेद चादर किस पर कफन बन कर लेपड़ती है कि अ गजड़री लुआ? जाय थाइत गो मैंने गो मैंने ऱहाई't तो प्रिyers अ podsभा थे ध जो टो गो हाल हुआ हुआ हुग कि अ फजया कि अ अ अ अ और मुह कर दो ये रर कर दो कर दो की अ पार जुछ उिल मैं जिन्दगी एक नाट की तो है लेकिन जिन्दगी और नाटक में फरक है नाटक को जहां चाहो जब चाहो बदल दो लेकिन जिन्दगी की नाटक की दोर तो उपर वाले के हाथ में है उसे हमाई जिन्दगी का नाटक पसंद नहीं आया और उसने हम पर परदा गिरा दिया आरासब जोती उस चिता में जो जो जल रहा है वे तुहार पिता का काजिल था हमने तुहारा कर्ज उतार कर अपना फर्सदा कर दिया आरासब आज तक आपने यह बात बसे चुपा रखी हम यह कैसे चाहते कि तुहारे हाथ खून से रंगे जाएं जये जये हमारा इस दुनिया से रिष्टा खत्म हुआ लेकिन जये हमारी बची हुई दौलत से एक ऐसा घर बनाना जहां भूके को रोटी बे सहारा को सहारा अनपढ़ को विद्या और जाहिल को ग्यान मिले ताके नेकी और बदी की जंग में नेकी मरते दम तक जीतती रहे इसी घर में दो-चार गज जमीन इसलिए भी उठा रखना कि कभी कोई ववादार इंस्पेक्टर अपनी इमानदारी के विजन से जेल काटकर आए तो उसे रोजी रोटी के इलावा मन की शान्ती भी मिल सके ताके कोई कि इमाननार पुलीस वाला इंस्पेक्टर राने से राना सहाब न बन जाए तामसाब तामसाब खुश रहो आवाद रहो खुश रहो खुश रहो आवाद रहो खुश रहो खुश रहो parallels कि तंट रहो झाल वाह प्रव स्टेड़ी नेकार्व कॉक्षार्ण पुभ Organif